Hello friends, welcome to education and learning points. आप लोगों को इस चैनल पर दोबारा स्वागत है। ये हमारा पीसीएस का रिवीजन सीरीज है और जनरल साइंस हम लोग को डिस्कशन कर रहे हैं। जनरल साइंस में जो हमारी आज का सब्जेक्ट है, अ, मतलब, अ, जो हमारी डिस्कशन स्टार्ट है वो बायोलॉजी है। और आज का जो टॉपिक है मानव शारीरिक एवं क्रिया विज्ञान, जिसमें पहला पॉइंट है कंकाल व मांसपेशीय तंत्र। तो आइए स्टार्ट करते हैं डिस्कशन को। कंकाल व मांसपेशीय तंत्र मानव सहित सभी कशेरुकियों को एक आकृति प्रदान करती है तथा शरीर को सहारा, दृढ़ता व गति प्रदान करने में सहायक होती है। मानव का कंकाल मुख्यतः दो भागों में बांटा जाता है। पहला जो पहला भाग है वो बाह्य कंकाल और दूसरा अंत, अंत कंकाल। बाह्य कंकाल के अंतर्गत बाल, रोम, नाखून ये सब आते हैं और अंत कंकाल के अंतर्गत शरीर के भीतर का अस्थि पंजर, स्केलेटन फ्रेम जो है वो आता है। अंत कंकाल दो भागों में बांटा होता है, पहला अक्षीय कंकाल और दूसरा उपांगीय कंकाल। वयस्क मानव में 206 बोन्स होते हैं जो कि कंकाल तंत्र का निर्माण करती है। कंकाल के अक्षीय तथा उपांगीय भागों में अस्थियों की संख्या पृथक होती है। अक्षीय भाग में 80 और उपांगीय भाग में 126 जो है अस्थियां होती हैं। मानव शरीर की सबसे छोटी, छोटी जो हड्डी होती है वो स्टेपिज की होती है, जो मनुष्य के कान में मिलती है यानी पाई जाती है, जबकि सबसे बड़ी जो हड्डी होती है वो फीमर की होती है, जो जांघ में मिलती है। मनुष्य के खोपड़ी में कुल अस्थियों की संख्या 28 है, जिसमें 8 मस्तिष्क के चारों ओर, मस्तिष्क का खोल यानी ब्रेन केस बनाते हैं, और शेष जो हड्डियां 14 है, इनमें से 14 जो हड्डियां हैं वो चेहरे का कंकाल बनाती हैं और शेष 6 जो है मध्य कणों में कण अस्थियां होती हैं। हायोड नामक एक और अस्थि मैंडिबल तथा कंठ के बीच जिह्वा के नीचे स्थित रहती है। मनुष्य का कशेरुक दंड जो होता है यानी जो वर्टेब्रल कॉलम होती है या रीढ़ की जो हड्डी होती है उस छब्बीस शिशुओं में तैंतीस छोटी छोटी हड्डियों में बनी होती है, जिन्हें वर्टेब्र मतलब कह सकते हैं कि आप कशेरुकाएं कहते हैं, ठीक है। और गर्दन का जो पहला कशेरुक है वो एटलस कशेरुक कहलाता है, जो गर्दन को साधे रहता है। मनुष्य के शरीर में पसलियों की कुल संख्या 12 जोड़ी होती है, अर्थात 24 होती है, और प्रत्येक पसली जो है अक्ष मतलब वक्ष के सामने की ओर उरोस्थि यानी स्टर्नम से पीछे की ओर और मतलब वक्षीय कशेरुकाओं जो है यानी थोरेसिक जो वर्टेब्री है इसे संधित रहती है। सभी पसलियां मिलकर लगभग बेलनाकार पिंजरा यानी केज बनाती हैं, जिनमें फेफड़े, हृदय और अन्य अंतरांग जो होते हैं स्थित होते हैं। मानव शरीर विभिन्न प्रकार के ऊतक, अंग और अंग तंत्रों में व्यवस्थित लगभग 200 प्रकार की खरबों कोशिकाओं का बना होता है। अब इन सबके सम्मिलित कार्य के फलस्वरूप शरीर का जो अस्तित्व है बना रहता है। हमारे शरीर का अधिकतम भाग जल से बना है और जिसकी, जिसमें इसकी मात्रा है लगभग 60 से 70 परसेंट। जीव तंत्रों के अन्य अधिकांश पदार्थ जल में घुले रहते हैं और इस प्रकार कोशिकीय द्रव, ऊतक द्रव, रुधिर प्लाज्मा, मूत्र, स्वेद आदि का आधारभूत तरल, तरल जल ही होता है।
मानव शरीर में प्रधान रूप से छह तत्व पाए जाते हैं जो oxygen, carbon, hydrogen, nitrogen, calcium, phosphorus होते हैं। मानव शरीर के भाग भार का जो पैंसठ प्रतिशत है वो ऑक्सीजन है, अट्ठारह प्रतिशत कार्बन, दस प्रतिशत हाइड्रोजन, तीन प्रतिशत नाइट्रोजन और एक दशमलव चार प्रतिशत कैल्शियम तथा एक दशमलव एक प्रतिशत फास्फोरस होता है। मानव हड्डियों में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला जो लवण है कैल्शियम फास्फेट होता है। सेल क्रिया यानी ऑपरेशन में ऑर्थोप्लास्टिक कुल्हे के जोड़ का प्रतिस्थापन है। अर्थराइटिस या अन्य कारणों से निष्क्रिय हो चुके जोड़ों का प्रतिस्थापन या पुनर्संयोजन इस शल्य क्रिया में किया जाता है। लिगामेंट जो होता है, लिगामेंट वह संयोजी ऊतक होता है जो एक हड्डी को दूसरी हड्डी से जोड़ता है। फिर टेंडर, टेंडन क्या होता है? टेंडर जो होता है मांसपेशी को हड्डी से जोड़ने वाली एक संयोजी ऊतक होता है। नाखून जो है बाह्य कंकाल के अंतर्गत आता है जो कि अल्प मतलब अल्फा कैरोटीन के बने होते हैं। ये मृत कोशिकाओं का द्रव्य द्वारा निर्मित होता है जिनमें रक्त का संचरण नहीं होता है। यही कारण कि इन्हें काटने पे क्या होता है, दर्द का आभास नहीं होता है। कैल्शियम, फास्फोरस और फ्लोरीन अस्थि एवं दंत निर्माण तथा इसकी मजबूती के लिए आवश्यक होते हैं। इनकी कमी से अस्थि एवं दंत संबंधी बीमारियां हो जाती है। मनुष्य के जीवन काल में 20 दांत दो बार विकसित होते हैं, ठीक है। 20 जो मनुष्य के दांत है वो दो बार जीवन में आते हैं। मानव सहित अधिकांश वयस्क स्तन द्विदंती जो होते हैं, मतलब द्विदंती होते हैं, अर्थात चर्वणक दांतों के अलावा अन्य दांत जीवन में दो बार विकसित होते हैं। इस प्रकार व्यक्ति के 12 अस्थायी चवण दंत होते हैं जो एकदंतीय होते हैं। और इसके बाद मनुष्य सहित स्तनियों में आदर्श रूप से चार प्रकार के दांत होते हैं, यानी जो दांत होते हैं हमारी चार प्रकार की होती है। पहला जो होता है इंसिजर जिसे कहते हैं कृंतक कहते हैं। दूसरा होती है रदनक जिसे कैनिन कहते हैं, कैनिन्स। और प्रचवण मतलब प्रचवण यानी प्रीमोलर्स, और दूसरा लास्ट जो है चौथा मोलर्स होता है, ठीक है, प्रचवण और चवण। मनुष्य का दंत सूत्र यानी डेंटल फॉर्मूला जो है वो आप देख सकते हैं। आई, आई यानी आई का मतलब होता है इंसिजर, और वो टू बाई टू मतलब दो ऊपर दो नीचे, और सी वन बाई वन यानी एक ऊपर एक नीचे, और पी यानी pre molars two by two, और मोलर जो है थ्री बाई थ्री बराबर क्या होगा आठ, मतलब जो है आठ बाई आठ बराबर सोलह इंटू के ऊपर नीचे होते हैं, तो सारे हो गए आठ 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 सोलह, सोलह दूना बत्तीस, तो बत्तीस दांत होते हैं। मानव शरीर का सबसे दृढ़ भाग दंतवलक यानी इनेमल्स होते हैं, या दांत के शिखर यानी जो दांत का सबसे शिखर कोना मतलब सब आगे की ओर जो होती है जिसे क्राउन कहते हैं, अत्यधिक कठोर सफेद सा एवं चमकीला होता है। मुख्यतः कैल्शियम फास्फेट और कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। हमारा दांत जो है किससे बना होता है? कैल्शियम फास्फेट और कैल्शियम कार्बोनेट का।
किसी भारी वस्तु को उठाने की क्षमता के संदर्भ में जबड़े की मांसपेशियाँ सबसे मजबूत समझी जाती है। जबड़े की मांसपेशियों द्वारा 975 पाउंड वजन दो सेकंड तक उठाने का रिकॉर्ड गिनीज बुक में दर्ज भी है। स्टर्नम, क्लेविकल, पैटेला और स्कैपुला क्रमशः जो है वो उरोस्थि, जत्रुक या हंसुली, जिसे ब्रेस्ट बोन या कॉलर बोन जो है जत्रुक या हंसली जिसे बोलते हैं, जानुफलक यानी नी कैप और स्कंद फलक यानी शोल्डर ब्लेड से संबंधित अस्थियाँ होते हैं, आ, मतलब अस्थियाँ हैं। इस पे आधारित जो क्वेश्चन है देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, हमारे शरीर का अधिकतम भार बना है किससे? बताइए, जल का बना होता है। और क्योंकि ये पैंसठ से सत्तर परसेंट जो है, मतलब सत्तर से पचहत्तर परसेंट जो भी कह ले, जो हमारा शरीर का शरीर का जो भार है वो पानी के, मतलब जो जल है, जल का है। दूसरा नंबर क्वेश्चन है, एक वयस्क मानव शरीर में जल प्रतिशत होता है कितना प्रतिशत होता है? तो पैंसठ परसेंट है, यानी साठ से पैंसठ, और ये वयस्क मानव के शरीर में होता है तो पैंसठ साठ पैंसठ बीच के मान लीजिए। और स्त्रियों में जो होता है ये उनके शरीर का भार का लगभग जो है वो है मतलब जो जल का भार होता है वो पचपन से साठ परसेंट, ठीक है। और नवजात बच्चे के शरीर में पचहत्तर परसेंट लगभग जो होता है जल होता है। तीसरा नंबर क्वेश्चन, मानव शरीर में सर्वाधिक प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाले कौन से तत्व हैं? तो ऑक्सीजन है। चार नंबर क्वेश्चन, मानव शरीर में अधिकतम मात्रा में पाए जाने वाला तत्व कौन से है? तो वही क्वेश्चन है आपका कैल्शियम है, जो ऊपर में हम लोग डिस्कशन किए हैं। मानव शरीर में प्रधान रूप से छह तत्व पाए जाते हैं, आपको पता है कौन कौन? Oxygen, carbon, hydrogen, nitrogen, calcium, phosphorus. मानव शरीर के भार का पैंसठ परसेंट परसेंट जो है ऑक्सीजन, अठारह परसेंट कार्बन, दस परसेंट हाइड्रोजन, तीन परसेंट नाइट्रोजन और एक दशमलव चार परसेंट कैल्शियम और एक दशमलव एक परसेंट फास्फोरस होता है। वयस्क मानव में कितनी अस्थियाँ होती है? तो दो सौ छह होती है। बी ऑप्शन आपका सही है। छह नंबर क्वेश्चन है, मानव कंकाल में अब तक हड्डियों की संख्या कितनी आ, मतलब है? तो 206 होता है। सात नंबर क्वेश्चन, बीस वर्ष की आयु पर मानव शरीर में हड्डियों की संख्या कितनी होती है? तो देखिए 206 होती है, तो इसमें आ, नहीं दिया है, तो उप, उप आ, मतलब उपयुक्त में से कोई नहीं, यानी डी ऑप्शन आपका सही होगा। आठ नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी है? तो कान की होती है स्टेपिस, ठीक है, और सबसे बड़ी जो होती है फीमर होती है जांघ की। नौ नंबर क्वेश्चन है, हमारे शरीर की लघुत्तम हड्डी पाई जाती है, कहाँ पाई जाती है? तो कान में पाई जाती है। दस नंबर क्वेश्चन है कि मनुष्य की खोपड़ी में कुल कितनी अस्थियाँ होती है? तो बताइए, और अट्ठाईस अस्थियाँ होती है। अट्ठाईस अस्थियों का जो फंक्शन है आपको पता है, ऊपर में डिस्कशन किया था हम लोगों ने, तो एक बार देख लीजिएगा। और वैसे आइए थोड़ा सा एक दो पॉइंट इसमें चर्चा कर लेते हैं। देखिए मनुष्य की जो स्कल है यानी खोपड़ी है, जो उसमें बोनों की जो संख्या होती है अट्ठाईस होती है। आठ मस्तिष्क के चारों ओर जो है ब्रेन मतलब केस बनाते हैं, और शेष जो चौदह हड्डियां हैं, मतलब कि आठ के अलावा जो चौदह हड्डियां हैं वो हमारे चेहरे का कंकाल बनाती हैं, और छह जो बचते हैं वो मध्य कर्ण में कर्ण अस्थियां यानी जो ईयर बोन होते हैं ये इससे बनते हैं, जो कि सुनने में सहायक होती है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा लवण मानव हड्डियों में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो कैल्शियम फास्फेट।
बारह नंबर क्वेश्चन में क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? तो पसलियाँ की जो जोड़ी होती है वो बारह होती है, ठीक है, यानी चौबीस होती है, बारह जोड़ी हो, या तो आपको चौबीस संख्या में देगा तो चौबीस, या पेयर में देगा तो पेयर पूछेगा तो बारह। तेरह नंबर क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में पैर की हड्डी होती है, क्या होती है? ठोस होती है, ठीक है। मनुष्य के शरीर में सॉरी पैर में हड्डी जो होती है ठोस होती है, जो कि ऊपर से नीचे की ओर क्रमशः यानी जांघ या जंघा या पाया जिसे बोलते हैं, तथा पैर में बटी होती है। जांघ में सिर्फ एक हड्डी फीमर होती है, जो शरीर के सबसे लंबी और सबसे भारी हड्डी होती है। जांघा में टिबिया तथा फिबुला नामक दो हड्डियां पाई जाती हैं, जबकि पैर में तीन भाग गुल्फ, तलुआ और पादंगुलिया जो है मिलती हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन जो है देख लेते हैं, चौदह नंबर क्वेश्चन है, शल्य क्रिया में ऑर्थोपोटिक्स ऑर्थोप्लास्टिक क्या है? तो ऑर्थोप्लास्टी जो है वो आपका कूल्हे को कूल्हे का जोड़ है, इसका प्रतिस्थापन यानी हिप ज्वाइंट रिप्लेसमेंट होती है। तो सी ऑप्शन आपका सही है, यानी ऑपरेशन यानी शल्य क्रिया में जो ऑर्थोप्लास्टी है, कूल्हे के जोड़ का प्रतिस्थापन यानी हिप ज्वाइंट रिप्लेसमेंट जो होती है आ, होती है। और ऑर्थोप्लास्टी का जो शाब्दिक अर्थ होता है जोड़ों का निर्माण से है, ठीक है। ऑर्थोप्लास्टी का उद्देश्य दर्द से छुटकारा दिलाना, चलने की क्षमता को ठीक करना और मांसपेशियां की शक्ति में सुधार करना होता है। ऑर्थोराइटिस या अन्य कारणों से निष्क्रिय हो चुके जोड़ों का प्रतिस्थापन या पुनः संयोजन इस शल्यक्रिया में किया जाता है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि प्रत्यस्थ यानी इलास्टिक ऊतक यानी टिश्यू जो हड्डियों को एक साथ क्या करते हैं, पकड़े रहते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? तो लिगामेंट्स कहते हैं। सोलह नंबर क्वेश्चन है, दांतों पर जमी परतें बनी होती है, किसकी बनी होती है? तो भोजन के कण, थूक, मुख अम्ल और बैक्टीरिया से। देखिए दांतों पर जमी जो परतें होती है भोजन के कण, थूक, मुख मुख अम्ल और बैक्टीरिया से बनी रहती है। भोजन उपरांत ठीक से सफाई न होने के कारण भोजन के छोटे छोटे जो कण होते हैं दांतों पर चिपके रह जाते हैं। थूक मुख को जो मतलब थूक जो है मुंह को सरस बनाए रखने के लिए आवश्यक द्रव्य है। मुख जो है अम्ल में लार से स्रावित टायलिन एंजाइम होता है, जो मुख में हमारा जो अम्ल होता है यानी जो लार बनता है वो टायलिन एंजाइम के द्वारा, जिसका पीएच मान सात से कम होने के कारण यह क्या होता है, अम्लीय होता है। दांतों की परत के खुरचने का अध्ययन करते समय एंटोनी वान ल्यूवेनहॉक ने इसे बैक्टीरिया की उपस्थिति का पता लगाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्रह नाखून काटने समय जो होता है दर्द नहीं होता है, क्यों नहीं होता है? तो आपको पता है नाखून मृत कोशिकाओं के द्रव्य द्वारा बने रहते हैं जिनमें रक्त संचरण नहीं होता है। अठारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि अस्थि एवं दंत निर्माण हेतु निम्नलिखित में से किन की सहायता होती है, मतलब आवश्यकता होती है। तो किन की आवश्यकता होती है दंत निर्माण में? तो आपको पता है कैल्शियम और फास्फोरस का। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन पौष्टिक तत्व अस्थि एवं दांतों के निर्माण एवं मजबूती के लिए आवश्यक नहीं है? तो आयोडीन जो है इसके लिए आवश्यक नहीं है। बीस नंबर क्वेश्चन है, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? तो आपको पता है बीस दांत जो है दो बार आते हैं। और इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, हमारे शरीर का सबसे दृढ़ भाग कौन सा है? तो दंत वलक, यानी आपको पता है क्या बोलते हैं उसे, इनेमल जिसे बोलते हैं, वो हमारा सबसे दृढ़ भाग है शरीर का।
नेक्स्ट क्वेश्चन बाईस जो है हमारे शरीर में सबसे मजबूत मांसपेशियां कहाँ होती है? तो जबड़े में। तेईस नंबर क्वेश्चन को मिलान करना है, जो ब्रेस्ट बोन होता है कहाँ होता है? ब्रेस्ट बोन को का जो संबंध है वो स्टर्नम से है, और कॉलर बोन का जो है क्लेविकल से है, और नी कैप जो है पैटेला है, और जो शोल्डर ब्लेड है जो एस्केपुला से है। तो आपका इस तरह से डी ऑप्शन सही है। और 24 में भी मिलान करना है, breast bone, sternum, collar bone आपका जो है वो क्लेविकल होती है, और नी कैप पैटेला और शोल्डर ब्लेड जो है स्कैपुला। तो सी ऑप्शन आपका सही है। नेक्स्ट जो, जो दूसरा हमारा पॉइंट है वो पाचन तंत्र है। तो डाइजेस्ट डाइजेस्ट सॉरी डाइजेस्टिव मतलब पाचन तंत्र और डाइजेस्टिंग सिस्टम के बारे में देख लेते हैं। विभिन्न भौतिक व रासायनिक क्रियाओं और एंजाइमों की सहायता से भोज्य पदार्थ को सरल, छोटे व घुलनशील अणुओं में बदलाव मतलब बदलना पाचन कहलाता है। ठीक है, तो विभिन्न भौतिक रासायनिक क्रियाओं और एंजाइमों की सहायता से भोज्य पदार्थ को सरल, छोटे व घुलनशील अणुओं में बदलना क्या होता है? पाचन होता है। भोजन करने, पा, पा, पचाने, पचे हुए पदार्थों का अवशोषण करके इन्हें रुधिर में पहुंचाने तथा शेष निरर्थक पदार्थों को मल के रूप में परित्याग करने में शामिल सभी अंग जो होते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम होते हैं। पाचन तंत्र में मुख मुख से गुदा तक फैली एक लंबी आहार नाल जिसे बोलते हैं होती है, ठीक है, जिसे एलिमेंट्री कैनाल बोलते हैं। इससे संबंधित कुछ सहायक अंग भी होते हैं। मनुष्य के आहार नाल की लंबाई जो होती है औसत जो होती है औसतन कह सकते हैं 10 से 14 मीटर होती है। मुख ग्रासन गुहिका जो होती है और ग्रासनली, अमाशय तथा आंत आहार नाल के ये क्या है, प्रमुख भाग हैं। लार का स्रवण लार ग्रंथियों द्वारा होती है। यह हल्की अम्लीय यानी जिसका पीएच मान कितना होता है सिक्स दशमलव आठ। इसमें लगभग पंचानवे सॉरी निन्यानवे दशमलव पाँच प्रतिशत जल होता है। मनुष्य के मुख गुहा में लगभग एक से डेढ़ लीटर लार का स्राव प्रतिदिन होता है। लार भोजन को गीला करने और उसकी लुगदी बनाने में क्या होता है, सहायक होती है, जिससे उसे क्या होता है आ, आसानी से निगला जा सके, इसमें वो हेल्प करता है। टायलिन जो होता है लारी एमाइलेज होता है जो स्टार्च को शर्करा में तोड़ता है। एमाइलेज क्या है तो देख लेते हैं। एमाइलेज एक एंजाइम है, मतलब एमाइलेज नामक एंजाइम का स्राव कहाँ होता है, लाल ग्रंथियों तथा अग्नाशय द्वारा होता है, जो कि भोजन में उपस्थित स्टार्च जिसे मंड कहते हैं जल अपघटन द्वारा माल्टोज में परिवर्तित परिवर्तित कर देता है, जो बाद में ग्लूकोज के ग्लूकोज अणुओं में ये टूट जाता है। लीवर, लीवर के बारे में देख लेते हैं। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है लीवर, ठीक है, यकृत जिसे बोलते हैं हिंदी में। यह उदर गुहा में तंतुपट, ठीक है, तंतुपट अर्थात डायाफ्राम के ठीक नीचे आंत्रयोजनी अर्थात मिसेंट्री से संयुक्त गहरे लाल भूरे रंग का होता है। इसका भार लगभग डेढ़ किलोग्राम होता है। यह लगभग 500 क्रियाओं का संपादन करता है। इसकी कुछ मुख्य क्रियाएं जैसे जो है वो पित्त का उत्पादन, ग्लाइकोजेनोलिसिस है, मतलब ग्लाइकोजेनोलिसिस क्रिया द्वारा ग्लूकोज का ग्लाइकोजन में परिवर्तन करना, रक्त प्लाज्मा के कुछ प्रोटीनों का उत्पादन, रक्त में अमीनो अम्ल का नियमन तथा विषाक्त अमोनिया को यूरिया में परिवर्तित करना अर्थात यूरिया का संश्लेषण आदि, ये सब इसका फंक्शन है। इसके बाद बाइल क्या है यानी पित्त क्या है, इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए पित्त जो है पीले हरे या हरे नीले रंग का क्षारीय तरल होता है जिसका पीएच मान सात दशमलव छह से आठ दशमलव छह होता है। इसका भंडारण पित्ताशय यानी गैल ब्लैडर में होता है। मानव में प्रतिदिन लगभग 800 से 1000 मिली लीटर जो होता है पित्त का स्राव होता है। पित्त में कोई पाचन एंजाइम नहीं होता है, फिर भी यह लिपिड्स के पाचन में और अवशोषण में सहायक होता है। यह वसा का पायसीकरण अर्थात इमल्सीकरण करता है और लिपिड के पाचन में लाइपेज नामक एंजाइम की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। यह लिपिड को वसीय अम्लों तथा मोनो अजोग्लिसराइड्स है इसमें विखंडित करते हैं। पेप्सिन, ट्रिप्सिन और काइमोट्रिस ट्रिप्सिन, ठीक है, पेप्सिन, ट्रिप्सिन तथा काइमोट्रिप्सिन नामक एंजाइम प्रोटीन के पाचन में सहायक होते हैं। ये प्रोटीन को छोटी छोटी मतलब छोटी पेप्टाइड श्रृंखलाओं और अमीनो एसिड्स में विखंडित करते हैं। अग्नाशय यानी पैंक्रियाज, इसके बारे में देखते हैं। मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है। यह एक मिश्रित ग्रंथि है जिसमें एक साथ अंतःस्रावी एवं बहिःस्रावी दोनों प्रकार के भाग पाए जाते हैं। इसमें हार्मोन तथा पाचक रस का स्राव होता है। इसके पाचक रस को अग्नाशयी रस भी कहते हैं। यह क्षारीय होता है। इसमें कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन को पचाने के लिए एंजाइम होते हैं, इसीलिए इसे पूर्ण पाचक रस भी कहते हैं। ट्रिप्सिन नामक एंजाइम का स्राव अग्नाशय द्वारा किया जाता है जो कि प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड में परिवर्तित कर देता है। मानव शरीर में क्षुद्रांत या छोटी आंत आहार नाल का एक भाग होती है जो कि आमाशय तथा बड़ी आंत के मध्य स्थित होती है। इसमें अधिकांश भोजन का पाचन होता है तथा पचे भोजन का अवशोषण किया जाता है। यह ग्रहणी मध्यतंत्र पोष मतलब मध्यांत्र जिसे हम कहते हैं डेडुलम, जे, जेजनम और एलोन, ठीक है, इलियम यानी शेषांत्र विभेदित होती है, जिनकी लंबाई कितनी होती है? 25 सेंटीमीटर, अढ़ाई सेंटीमीटर और साढ़े तीन मीटर, ठीक है, सॉरी 25 सेंटीमीटर, अढ़ाई मीटर और साढ़े तीन मीटर। किसका? ग्रहणी मध्य मध्यांत्र यानी डेडनम, ठीक है, ड्यूडेनम होता है, जेजनम होता है और इलियम होता है, ठीक है। तो इनकी लंबाई आपको दिया गया है। छोटी आंत अत्यधिक कुंडलित नालिक होती है, मतलब कुंडलित नलिका होती है, जिसकी कुल लंबाई लगभग छह से सात मीटर होती है। मनुष्य की बड़ी आंत क्रमशः सीकम, कोलन और मलास, मलाशय में विभाजित होती है।
आप इस फिगर को देख सकते हैं जो आ, इस फिगर में दिखाया गया है जीभ, इसके बाद मुख, मुख में क्या होता है, लार और टायलिन और एंजाइम या लारी एमाइलेज जिसे हम बोलते हैं। और ग्रास नली आप देख सकते हैं जो आपका जीभ से लेके या मुख जो है मुख से लेके आपको यहाँ अग्नाशय तक यानी डायफ्राम तक आपका आ, आप इतनी बड़ी वो जो नली है देख सकते हैं। इसमें ग्रास नली में क्या उसका फंक्शन है, भोजन को अमाशय तक ले जाने के लिए इसका फंक्शन होता है। और डायफ्राम आप देख सकते हैं। इसके बाद पित्ताशय, पित्ताशय में वसा का इमल्सीकरण होता है, पित्त का भंडारण होता है। और जहाँ यकृत है इसका जो फंक्शन है पित्त का उत्पादन, ग्लाइकोजेनेसिस, यूरिया का संश्लेषण, ये सारे हैं। ये अग्नाशय का जो है अग्नाशयी रस इससे उत्पन्न होता है। आ, इसके बाद छोटी आप देख सकते हैं आप डायफ्राम के नीचे अमाशय है जिसमें H C L, pepsin enzyme, protein का पाचन होता है। छोटी आंत में कार्बोहाइड्रेट का पाचन, वसा का पाचन, प्रोटीन का पाचन और बड़ी आंत में जल का अवशोषण और गुदा जो है मल परित्याग करता है। तो और जो अपेंडिक्स आप देख सकते हो जहाँ पे है। तो इस तरह से आप फिगर की तरफ जो है फिगर को देख के समझ सकते हैं। मानव शरीर में स्थित पूंछ जिसे अपेंडिक्स कहते हैं ये, या जिसे हम कृमि रूप परिशोषिका कहते हैं, जिसे वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स की मतलब जो है ये रूपांतरण है। इसकी लंबाई लगभग चार इंच होती है, जो कि एक अवशेषी अंग यानी जो वेस्टिजियल जो ऑर्गन होते हैं ये होते हैं। इसका आकार छोटे कृमि की तरह होता है। इस यह बड़ी आंत से सिकम द्वारा जुड़ा होता है। एंजाइम मूलतः प्रोटीन होते हैं जो बायो उत्प्रेरक के रूप में जैव रासायनिक क्रियाओं को उत्प्रेरित या उनकी गति बढ़ाने में कार्य करते हैं। जैव क्रिया में एक विशेष प्रकार के एंजाइम के विशेष कार्यों को संपादित करते हैं, और मतलब कि जो ये जैव क्रिया में क्या करते हैं, एक विशेष प्रकार के एंजाइम एक विशेष कार्य को संपादित करते हैं। ये उसी प्रकार कार्य करते हैं जिस प्रकार एक ताले को खोलने के लिए विशेष चाबी की आवश्यकता होती है। जाइमेज नामक एंजाइम ग्लूकोज को इथेनॉल में परिवर्तित करता है। आइए तो क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन, मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? तो बताइए किसमें होता है? तो आपका जो पहला है इसमें जो पाचन का अधिकांश जो भाग होती है वो स्मॉल इंसेंटेस मतलब इंटेस्टाइन में यानी छोटी आंत में संपन्न होता है। इसके अलावा पचे हुए पदार्थों का अवशोषण मुख्यतः छोटी आंत में ही होता है और भोजन का पाचन मनुष्य मनुष्य में मुख से प्रारंभ होकर बड़ी आंत में चलता रहता है। दो नंबर क्वेश्चन है, दो नंबर का क्वेश्चन है, लार निम्न में से किसके पाचन में सहयोग करती है? तो स्टार्च के। इसके बाद तीन नंबर क्वेश्चन है, मानव शरीर में यकृत वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ये मतलब कथन ए में कह रहा है, कारण आर में कह रहा है यकृत दो महत्वपूर्ण वसा पाचक एंजाइम उत्पन्न करता है। तो देखिए ए सही है और आर जो है गलत है। क्यों? क्योंकि यकृत में कोई एंजाइम उत्पन्न नहीं होता है। चार नंबर क्वेश्चन, एंजाइम क्या है? तो एंजाइम एक बायो उत्प्रेरक है। पांच नंबर क्वेश्चन, एंजाइम मूलतः क्या है? तो आपको पता है एंजाइम जो है वो आपका प्रोटीन है।
और नेक्स्ट क्वेश्चन जो है देख सकते हैं आप, छह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, एंजाइम, वही क्वेश्चन है, एंजाइम क्या है, तो एंजाइम एक प्रोटीन है। सात नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम ग्लूकोज को इथेनॉल में परिवर्तित करने को प्रेरित करता है, तो जाइमेज जो है प्रेरित करता है। तो सात का ए ऑप्शन आपका सही है। इसका रिएक्शन आप देख सकते हैं, जिसका ग्लूकोज का सूत्र सी सी सिक्स एस बारह ओ सिक्स जो है जाइमेज यानी उत्प्रेरक उपस्थिति में क्या बनाता है, इथेनॉल। आठ नंबर क्वेश्चन है जैविक सिस्टम, ठीक है, जैविक सिस्टम में रासायनिक क्रिया की रासायनिक क्रिया की प्रक्रिया को तेज करने में उत्तरदायी पदार्थ कौन सी है, तो एंजाइम है। नौ नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस एक की उत्पत्ति यकृत का कार्य है, मतलब एक की जो उत्पत्ति है वो यकृत का कार्य कौन सा है, तो यूरिया का। देखिए लीवर मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्लैंड है, यह उदर गुहा में तंतुपट अर्थात डायफ्राम के ठीक नीचे अंतर्योजनी अर्थात मिसेंट्री से संयुक्त गहरे लाल भूरे रंग का होता है। इसका भार लगभग तीन पौंड होता है। मानव शरीर का एक महत्वपूर्ण पाचन अंग है जिसके द्वारा लगभग 500 क्रियाओं का संपादन किया जाता है। इसकी कुछ क्रियाएं हैं जैसे पित्त का उत्पादन, रक्त प्लाज्मा के कुछ प्रोटीनों का उत्पादन, ग्लाइकोजोनोसिस क्रिया द्वारा ग्लूकोज का ग्लाइकोजन में परिवर्तन, रक्त में अमीनो अम्ल का नियमन और विषाक्त अमोनिया को यूरिया में परिवर्तित करना आदि। नेक्स्ट क्वेश्चन है दस लिपिड्स का पाचन निम्नलिखित में से आ, कुछ की उपस्थिति में होता है। आ, तो आपका जो है इसमें केवल एक और दो सही है, यानी पित्त अम्ल और लाइपेज लाइपेसिस जो है ये आपका सी ऑप्शन सही है। हमारे भोजन सामग्री में अधिकांश लिपिड सरल वसाओं अर्थात ट्राइग्लिसराइड्स के रूप में होती है। लिपिड्स के पाचन में लाइपेज नामक एंजाइम की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। यह लिपिड्स को वसीय अम्लों तथा मोनोग्लिसराइड्स में विखंडित करते हैं। पित्त में कोई पाचक एंजाइम नहीं होता है, फिर भी यह लिपिड्स के पाचन में और अवशोषण में सहायक होता है। वसा का इमल्सीकरण करता है। पेप्सिन नामक एंजाइम जो है प्रोटीन के पाचन में सहायक होता है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, मानव तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सी एक एंजाइम माने पाचन एंजाइम नहीं है? तो देखिए गैस्ट्रिन जो है पाचक एंजाइम नहीं है। ट्रिप्सिन, टायलिन, पेप्सिन ये सब पाचक एंजाइम है जिनका स्राव क्रमशः अग्नाशय, लार ग्रंथि और अमाशय द्वारा किया जाता है। ट्रिप्सिन एक पेप्टो मतलब पेप्टोइडेज है जो पेप्टाइड्स को तोड़ने का कार्य करता है। टायलिन नामक एंजाइम लार में पाया जाता है जो मंड को माल्टोज और डक्स्ट्रीन में तोड़ने का कार्य करता है। गैस्ट्रिन एक हार्मोन्स है जो कि अमाशय में जी कोशिकाओं यानी जी सेल्स तथा ग्रहणी द्वारा मुक्त क्या होती है, मुक्त होती है। यह अमाशय के द्वारा गैस्ट्रिक अम्ल के स्रावण से स्रावण को जो है उद्दीप मतलब उद्दीपित करता है। बारह नंबर क्वेश्चन में कथन ए कह रहा है हमारे आहार में सभी प्रोटीनों का पाचन केवल क्षुद्रांत्र में होता है और कारण आर में कह रहा है अग्नाशय से प्रोटीन का पाचन करने वाले एंजाइमों को क्षुद्रांत्र में छोड़ा जाता है। तो देखिए ये गलत है और आर सही है। क्यों?
इसमें क्या है कि आहार नाल में प्रोटीनों का पाचन अमाशय में यानी स्टोमक में प्रारंभ हो जाता है, जिसके लिए जठर रस में पेप्सिन नामक एंजाइम भोजन के प्रोटीन को पेप्टोन ने पेप्टोन में बदल देती है। आमाशय के पश्चात भोजन जब भोजन ग्रहणी में यानी ड्यूोडेनम में पहुंचता है तो अग्नाशय द्वारा अग्नाशयिक रस भोजन से जा मिलता है, जिसमें प्रोटीन के पाचन के लिए ट्रिप्सिन नामक एंजाइम होता है, जो कि प्रोटीन को क्या करता है, पॉलीपेप्टाइड में परिवर्तित कर देता है। तेरह नंबर क्वेश्चन है, प्रोटीनों के पाचन में सहायक एंजाइम कौन है? तो ट्रिप्सिन है। चौदह नंबर क्वेश्चन है, स्टार्च को जल अपघटन से ग्लूकोज बनाने वाला एंजाइम कौन है? तो आपका एमाइलेज है। एमाइलेज जो है एक एंजाइम का एंजाइम है जिसका स्राव लार ग्रंथियों और अग्नाशय द्वारा किया जाता है, जो कि भोजन में स्टार्च के जल अपघटन से ग्लूकोज निर्मित करता है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, कौन से परिवर्तन परिवर्तन में एंजाइम ट्रिप्सिन उत्प्रेरक का कार्य करता है? तो प्रोटीन को अमीनो अम्लों में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अच्छा इसके बारे में एक दो पॉइंट देख लेते हैं। ठीक है, ट्रिप्सिन नामक एंजाइम का स्राव अग्नाशय द्वारा किया जाता है, जो कि प्रोटीन को अमीनो अम्लों में परिवर्तन करने के लिए उत्प्रेरक का कार्य करता है। ध्यान पे मतलब कि ज्ञातव्य है कि अग्नाशय एक मिश्रित ग्रंथि होती है जिसमें हार्मोन्स तथा पाचन का रस स्राव मतलब पाचन रस का स्राव होता रहता है। पाचक रस क्षारीय होते हैं, जिन्हें अग्नाशयिक रस यानी पेंक्रियाटिक जूस भी कहते हैं। सोलह नंबर क्वेश्चन है, मानव शरीर में पुच्छ कौन सी संरचना से संलग्न होता है? तो आपका बृहदांत्र से, ठीक है, ये ऑप्शन सही है। मानव शरीर में स्थित पुच्छ यानी अपेंडिक्स या कृमि रूप परिशेषिका एक अवशेषी जो है अंग है, यह छोटी व बड़ी आंत के जोड़ के पास स्थित होता है। इसका आकार छोटे कृमि की तरह होता है, जो बड़ी आंत ये मतलब आंत से सीकम द्वारा जुड़ा होता है। आरंभ में जीव जो जीव थे यानी जो जीवन था पूर्णतः शाकाहारी था, जिसमें सेलुलोज युक्त पत्तियों के पाचन के लिए इस अंग का उपयोग किया जाता था। कालांतर में मानव सभ्यता के विकास के साथ मनुष्य के सर्वाहारी होने के कारण इस अंग का क्या हुआ, फंक्शन समाप्त हो गया। इस प्रकार यह अंग वर्तमान समय अवशेष मात्र रह गया, जबकि शाकाहारी जंतुओं गाय बैल इत्यादि में सेलुलोज पाचन हेतु आज भी कुछ विकसित अवस्था में है। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, मानव शरीर में क्षुद्रांत के तीन संरचनात्मक भागों की लंबाई का कौन सा सही ह्रासमान क्रम है? तो शोषांत्र, मध्यांत्र और ग्रहणी। नेक्स्ट क्वेश्चन है अठारह, एंजाइम तथा उसके कार्यों के सही जोड़ों का चयन करना है। तो आपको देखिए बताना है कि आ, सही जोड़ा कौन सा है। तो देखिए पूरा डिस्कशन इसमें क्या करना है, जो सही है उसी को हम लोग देख लेते हैं। देखिए ई कोलाई प्रतिबंधित जो है, ई कोलाई प्रतिबंधित डीएनए को विशिष्ट जो है स्थलों पर काटने के लिए ये कार्य मतलब कि जो है करता है। यानी ई कोलाई प्रतिबंधित एंडोन्यूक्लियस सेकंड जो है इसका सही सुमेलित है, मतलब सही जोड़ा है।
ई कोलाई बैक्टीरिया स्रावित एंजाइम ई कोलाई प्रतिबंधित एंडोन्यूक्लियस सेकंड या ईओ मतलब इको are to DNA को विशेष स्थलों पर काटने के लिए प्रयुक्त होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, निम्नलिखित में से कौन सा लार की लार की सहायता से पच जाता है? तो लार की सहायता से क्या पचता है? रेशे, ठीक है। बीस नंबर क्वेश्चन अभिकथन में ए में कह रहा है कि मानव शरीर सेल्यूलोज के पाचन में असक्षम है, और कथन आर कह रहा है मानव शरीर में स्टार्च अपघटक एंजाइम डायस्टेस डायस्टेस विद्यमान रहता है। तो आपको बताना है कौन सा सही है, दोनों सही है, लेकिन आर ए की सही स्पष्टीकरण नहीं है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि शरीर में अतिरिक्त ग्लूकोज ग्लाइकोजन में परिवर्तित होकर भंडारित रहता है, किस रूप में, मतलब किसमें होता है ये जो भंडारित होता है कहाँ होता है? तो यकृत में होता है। मानव शरीर की सबसे बड़ी जो ग्रंथि है यकृत है, जिसका प्रमुख कार्य रक्त में उपस्थित अतिरिक्त ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में क्या करना, परिवर्तित करके संचित रखना है। आवश्यकता अनुसार यह ग्लाइकोजन ग्लूकोज में बदलकर शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है। इस प्रकार यकृत अतिरिक्त शर्करा को ऊर्जा में सामंजस्य बनाए रखता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है बाईस, यकृत एवं मांसपेशियों में ऊर्जा जमा होती है, कहाँ होती है? तो ग्लाइकोजन के रूप में होती है। तेईस नंबर क्वेश्चन है, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो यकृत है, ठीक है। ऊपर में बार बार इस चीज को हम लोगों ने डिस्कशन किया था तो आपको पता होगा। चौबीस नंबर क्वेश्चन, मानव शरीर में सबसे बड़े, बड़ी ग्रंथि क्या है? वही क्वेश्चन है। पच्चीस में भी पूछ रहा है कि निम्न अंगों में से पित्त का संचय किसमें होता है? तो पित्त का संचय कहाँ होता है? पित्ताशय में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है देख लेते हैं, छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, शरीर के किस भाग में पित्त का निर्माण होता है? तो यकृत में होता है। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, पित्ताशय में उपस्थित पत्थर निम्नलिखित में से किसका पाचन प्रभावित करता है? तो वसा का। देखिए पित्ताशय जो होता है, पित्ताशय यकृत में उत्पन्न पित्त का भंडारण करता है। पित्ताशय के अंदर पित्त अवयवों के संघनन से बना हुआ रवाकृत जमाव ही पित्त की पथरी है। पित्त की पथरी वसायुक्त भोजन के पाचन में समस्याएँ उत्पन्न कर सकती है। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, सामान्य मान्य, सामान्य मानव के संदर्भ में निम्न कथनों पर आपको विचार करना है। पहला है एसीएल की मौजूदगी की अनुक्रिया के रूप में ग्रहणी से सेक्रेटिन, ठीक है, सेक्रेटिन उत्पन्न होती है, ठीक है। दूसरा कह रहा है कि वसीय अम्लों की मौजूदगी की अनुक्रिया के रूप में क्षुद्रांत्र से एंट्रोगेस्ट्रॉन, एंट्रोगेस्ट्रॉन उत्पन्न होता है, ठीक है। तो क्या ये दोनों सही है? तो दोनों सही है। सेक्रेट मतलब सेक्रेटिन नामक हार्मोन का स्रावण काइम की अम्लीयता से प्रोत्साहित होता है, मतलब प्रोत्साहित होता है, जो कि जठरीय स्रावण यानी गैस्ट्रिक सिक्रेशन जो होती है इसको रोकता है, और क्षुद्रांत तथा एंट्रोगेस्ट्रॉन नामक हार्मोन का स्रावण होता है।
उनतीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम प्रोटीनों को एमिनो अम्लों में विघटित करता है? तो पेप्सिन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तीस नंबर है आ, मिलान करना है। टाइलिन का काम क्या है? टाइलिन जो है स्टार्च को पचाता है पेप्सिन प्रोटीन को। रेनिन जो है रक्त में आ, ए, जो एंजिटियोसिनोसिस सॉरी एंजियोटेसिनोजेन ठीक है? तो इसको एनसीटीओ सॉरी एंजियोटेसिन में बदलता है। तो थोड़ा सा नाम को आप एक बार रिवीजन कर लीजिएगा मतलब प्रोनाउंसिएशन कर लीजिएगा अच्छे से। और ऑक्सीटोसिन जो है ये क्या होता है कि मसृण पेशियों में सिकुड़न प्रेरित करता है। और इकतीस नंबर का भी मिलान करना है। विटामिन आपको जो मिलेगा कहाँ मिलेगा? तो विटामिन जो है आप यहाँ पे देख लिया विटामिन कैरोटीन में विटामिन जो है कैरोटीन एंजाइम पेप्सिन हार्मोन जो है टेस्टो जो हार्मोन है वो कहाँ है किसको कहते हैं? तो टेस्टोस्टेरोन मतलब टेस्टोस्टेरोन और प्रोजेस्टेरोन ठीक है? और प्रोटीन जो है कैरोटीन ठीक है? तो कैरोटीन और केरेटिन दोनों याद रखिएगा विटामिन कैरोटीन और प्रोटीन जो है केरेटिन। इसके बाद देखिए जो हमारा थर्ड पॉइंट है वो विटामिन एवं पोषण है। तो इसका डिस्कशन नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। थैंक यू मिलते हैं न्यू वीडियो में न्यू अपडेट के साथ और न्यू टॉपिक के साथ।